तो hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की वीडियो थोड़ी सी लंबी ज़रूर होगी, लेकिन काफ़ी ज़्यादा काम की और बहुत यूज़फुल होगी। दोस्तों, आज की हम देखें कैसे आप अपने जीमेल अकाउंट के अंदर mobile number ऐड कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो, उसका password कैसे आप चेंज कर सकते हो, आप Google security code को कैसे हासिल कर सकते हो, और साथ ही आप देख सकते हो कि कौन आपका email ID, आपका जीमेल अकाउंट कौन कौन से डिवाइस में लॉगिन है, और बहुत सी settings दोस्तों मैं इसमें आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को स्किप मत करना और वीडियो पूरी देखना। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की settings के अंदर जाना होगा और ये सारा ये तरीका ऑलमोस्ट सभी एंड्रॉइड फ़ोन में सेम ही काम करता है। स्क्रॉल डाउन करें, आपको यहाँ पर गूगल का ऑप्शन मिल जाएगा, उस ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करें। यहाँ पर मैं कुछ चीज़ों को ज़रूर ब्लर कर दूंगा क्योंकि यहाँ पर मेरे भी कुछ अकाउंट्स हैं। देख सकते हो यहाँ पर आपको आपको जीमेल अकाउंट मिल जाएगा। यहाँ पर आपको मैनेज your Google account का ऑप्शन मिल जाएगा, उसके ऊपर आप क्लिक करें। यहाँ पर आपको ऊपर आपका अकाउंट दिख जाएगा। यहाँ पर आपको जाना होगा सिक्योरिटी के अंदर। अब सिक्योरिटी में जैसे ही जाओगे, सब में पहले यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा Two-step verification on off. दोस्तों फिलहाल इस फ़ोन में ऑफ है, लेकिन आप डेफिनेटली अपने फ़ोन में ऑन कर दे। उसका एक रीज़न है कि किसी पर्सन के पास आपका जीमेल आईडी और उसका password होगा, तो जब जाए तब किसी भी डिवाइस में इसे लॉगिन कर सकता है, जो कि आपके लिए बहुत अच्छी बात नहीं होगी। यहाँ पर आपकी बहुत सी सिक्योरिटी रीज़न हो सकते हैं, तो आप प्लीज़ इसे ऑफ कर दे। उसके अलावा यहाँ पर आपको मिल जाएगा Google security code. दोस्तों कई बार आपके फ़ोन के अंदर आप अकाउंट का password भूल जाते हो तो आपसे कहता है भाई साहब security code एंटर करो, यही एक ऑप्शन है। तो ये अगर आपका अकाउंट किसी और डिवाइस में लॉगिन है तो आपको Google security code यहाँ से मिल जाएगा। और ये security code सिर्फ एक बार ही काम करता है, हर बार काम नहीं करता, तो इसलिए अलग अलग security code आपको मिलेगा। किसी आप security code का परमानेंट नहीं रख सकते। उसके अलावा यहाँ पर आपको password का ऑप्शन मिल जाएगा। अब password अगर आपको चेंज करना हो तब भी आप यहाँ से कर सकते हो, और आप देख सकते हो कि आपने लास्ट टाइम password कब चेंज करा था। आप देख सकते हो टेंथ नवंबर 2022। मैं जैसे इसके ऊपर क्लिक करूँगा मुझे यहाँ पर अपना password रीसेट करने के लिए ऑप्शन देगा, या फिर कहेगा पहले password लॉगिन करो। अब यहाँ पर कर सकते देख सकते हो कंटिन्यू पर मैं क्लिक करूँगा। मैं जैसे ही कंटिन्यू पर क्लिक करूँगा मैं यहाँ से अपने password को ईजीली रीसेट कर सकता हूँ विद इन अ ट्वेंटी सेकेंड। दोस्तों इसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर recovery phone. अब कई बार ऐसा होता है कि आप कोई पर्सन आपका जीमेल आईडी या कहीं कई बार ट्राई करता है, एक ही फ़ोन के अंदर बार बार लॉगिन करने की ट्राई करता है, उस समय पर दोस्तों आपका फ़ोन काम नहीं करता, आपसे कहेगा भाई साहब या तो आपका अकाउंट लॉक हो जाएगा। तो उस समय आपको रिकवर करने के लिए अपना recovery mobile number यहाँ पर आप ऐड ज़रूर करते, बहुत ही अच्छी चीज़ है। उसके नीचे आपको रिकवरी email ID का भी ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप यहाँ पर अपनी email ID को भी डेफिनेटली एंटर कर दे। दोस्तों उसके नीचे आपको पता चल जाएगा कि भाई साहब आपका डिवाइस कौन, आपकी जो email ID है कौन कौन से फ़ोन में लॉगिन है। दोस्तों देख सकते हो टू सीजन एंड्रॉयड फ़ोन्स, मतलब यहाँ पर दो एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर मेरी आईडी लॉगिन है। उसके अलावा दो वॉचेस है, सैमसंग वॉचेस जिसमें मेरी आईडी लॉगिन है, लेकिन मैं ईजीली यहाँ से उन्हें रिमूव कर सकता हूँ। बस आपको उसके ऊपर क्लिक करना होगा। अब कोई डिवाइस ट्रस्टेबल नहीं है, जैसे कि कोई फ़ोन के अंदर आपने अपनी email ID लॉगिन नहीं करी फिर भी आपको वहाँ पर शो कर रहा है, तो बस उस फ़ोन के ऊपर आप क्लिक करें। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे आपको यहाँ से साइन आउट का ऑप्शन दे देगा और साथ ही फाइंड माई डिवाइस का भी ऑप्शन दे देगा। अगर आपका फ़ोन खो जाता है तो आप किसी और फ़ोन में अपनी email ID लॉगिन करके फाइंड माई डिवाइस के जरिए उसकी लोकेशन जान सकते हो। दोस्तों उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको और बहुत सी settings मिल जाएगी, डेटा एंड प्राइवेसी और बहुत से आपको यहाँ पर settings मिल जाएगी।
वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, मेरी यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और इनमें से कौन सी चीज़ आपको बहुत अच्छी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।